हेलो बच्चों, कैसे हो आप? बच्चों, मैं ALKA RAWAT आज आपको करवाऊंगी आकलनपृष्ठम् 3, जिसका पहला प्रश्न है अर्थम लिखत। अर्थ लिखना है। कर्णः, कर्णः मीन्स कान। चत्वारः, चत्वारः मीन्स होता है चार। नव, नौ। अब इसका दूसरा प्रश्न है पंच अंगानाम संस्कृत नामानि लिखत। पांच अंगों के नाम संस्कृत में लिखने हैं। पहला है कर्णः कान, हस्तः हाथ, पादः पैर, नासिका नाक और नयनम आँख। तीसरा प्रश्न है बच्चों, उचित मेलनम कुरुत। उचित मिलान करना है। तो पहला दिया गया है तीन, तीन को कहते हैं त्रीणि, फिर है सात, सप्त, फिर नौ, नव, फिर पंद्रह, पंद्रह को कहते हैं पंचदश, फिर है चार, चत्वारः, फिर आठ, अष्ट। तो ये थे मिलान। चौथा प्रश्न है बच्चों, रिक्त स्थाने उचितम पदम लिखत। रिक्त स्थान में उचित पद लिखना है। यथा, यथा मीन्स होता है जैसे, एतत् शरीरम यह शरीर है, तो पहला है एतत् मुखम यह मुख है। ऐसा नासिका, ऐसा स्त्रीलिंग में यह नाक है। ऐसा कर्णः पुल्लिंग में है तो यह कान है। अब पांचवा प्रश्न है चित्राणि दृष्ट्वा वाक्य निर्माणम कुरुत। चित्र को देखकर वाक्य निर्माण करना है। तो यहाँ पे एक बच्चे का चित्र दिया गया है, तो बच्चा क्या कर रहा है? पुस्तक पढ़ रहा है। तो बच्चा कह रहा है अहम पुस्तकम पठामि, मैं पुस्तक पढ़ता हूँ। सा कंदुकेन क्रीडति, सा, सा मीन्स वह गेंद से खेलती है। फिर इधर एक लड़का चल रहा है, तो क्या लिखेंगे? अहम पादाभ्याम चलामि, मैं पैरों से चलता हूँ। तो इस प्रकार बच्चों वाक्य निर्माण हर बच्चा अलग-अलग कर सकता है। तो ये था आकलनपृष्ठम् 3। अब करेंगे बालपृष्ठम 3।
बाल पृष्ठम तीन में है दिया गया बच्चों, रंग बिरंगी गोटियों से सर्प सोपान खेलिए। सांप सीढ़ी खेलते हैं ना बच्चे, इसी प्रकार संस्कृत अंकों को याद कीजिए। संस्कृत में सांप सीढ़ी बनाया गया है और संस्कृत की गिनती खेलते हुए हमें इसको याद भी करना है। तो यहाँ पे दिया गया है विजय, मतलब यहाँ पे जो पहुँचेगा वो जीत जाएगा। तो बच्चों सांप सीढ़ी नीचे से शुरू होगा। यहाँ पे लिखा गया है प्रारंभ। प्रारंभ का मतलब यहाँ से शुरू करेंगे और अलग-अलग रंग की गोटियाँ यहाँ पे रखेंगे। तो कैसे शुरू होगा, यहाँ से दिया गया है एकम, द्वे, त्रीणि, चत्वारि, पंच, षट्, सप्त, अष्ट, नव, दस। फिर है एकादश, द्वादश, फिर त्रयोदश, चतुर्दश, पंचदश, षोडश, सप्तदश, अष्टादश, नवदश, विंशति, एकविंशति, द्वाविंशति, त्रयोविंशति, चतुर्विंशति। फिर है पंचविंशति, षड्विंशति, सप्तविंशति, अष्टाविंशति, नवविंशति, त्रिंशत्। फिर है एकत्रिंशत्, द्वात्रिंशत्, त्रयत्रिंशत्, चतुस्त्रिंशत्, पंचत्रिंशत्, षट्त्रिंशत्। और इतना ही दिया गया है। और जो यहाँ पे पहुँच जाएगा वो बच्चा विजयी हो जाएगा। तो बहुत मज़ा आएगा बच्चों। सांप सीढ़ी आज तक हमने अंकों में खेली है, आज हम संस्कृत में खेलेंगे और ये हमें याद भी हो जाएंगे। तो आया ना मज़ा? तो ठीक है बच्चों, आज यह कक्षा चार का पूरा कोर्स समाप्त हो गया है। फिर मिलेंगे कक्षा पाँच के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।